12वें आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप की शुरुआत में अब कुछ ही घंटे बचे हैं। क्रिकेट के इस महाकुंभ का इंतजार खेल प्रेमी पिछले 4 वर्षों से कर रहे हैं। इंग्लैंड और वेल्स में होने वाले इस आईसीसी क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए खिलाड़ियों से लेकर फैंस तक इसके जुनून को महसूस किया जा सकता है। पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप का इतिहास 44 साल पुराना है, लेकिन असल में क्रिकेट वर्ल्ड कप की शुरुआत महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप के हुई थी। 20 जून 1973 को पहला महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप खेला गया, जिसे इंग्लैंड की महिला टीम ने जीता। तब इस टूर्नामेंट में 7 टीमों ने हिस्सा लिया था। इसके लिए इंग्लैंड के कारोबारी jack heward ने 40,000 पाउंड डोनेट किए थे। यह टूर्नामेंट राउंड रॉबिन लीग नियम के तहत खेला गया था। 6 मुकाबले जीतकर इंग्लैंड ने फाइनल में जगह बनाई और ऑस्ट्रेलिया को 92 रनों से हराकर बर्मिंघम के एजबेस्टन क्रिकेट ग्राउंड में पहली ट्रॉफी उठाई। ठीक इसके 2 साल बाद 7 जून 1975 में पहला पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन हुआ था। Football, ice hockey, table tennis आदि के ग्लोबल चैंपियनशिप 1939 से 1945 के द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान शुरू हुए। इसके बाद motorcycling, water skiing, badminton, basketball, snow jumping और रग्बी लीग की भी शुरुआत हुई। 1971 तक रोइंग, बॉल्स, लैक्रोस और फील्ड हॉकी के चैंपियनशिप की शुरुआत हो चुकी थी, लेकिन आईसीसी द्वारा पहला क्रिकेट वर्ल्ड कप वास्तव में महिलाओं से जुड़ा था। 1973 में पहली बार वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन हुआ। 28 जुलाई 1973 को एजबेस्टन में HRH princess एन्ने ने इंग्लैंड को वुमेन्स ट्रॉफी सौंपी थी। इसके तीन दिन बाद इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ, जिसमें टेस्ट और काउंटी क्रिकेट बोर्ड के इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई कि 60 ओवरों का क्रिकेट वर्ल्ड कप आयोजित किया जाए। इसके लिए आयोजक भी मिल गया। 1972 से ही इंग्लैंड को सपोर्ट कर रही बीमा कंपनी प्रूडेंशियल इंश्योरेंस ने 1 लाख पाउंड का चेक सौंपा। यह तय हुआ कि प्रॉफिट का 10% हिस्सा आयोजक बोर्ड को और बाकी 7 टीमों के प्रत्येक को 7.5% हिस्सा मिलेगा। बाकी बचा 37.7% हिस्सा एसोसिएट मेंबर्स और इंटरनेशनल कोचिंग फंड के लिए निर्धारित किया गया। इस तरह पुरुषों के पहले वर्ल्ड कप क्रिकेट का टूर्नामेंट का आयोजन 1975 में हुआ। इसके 4 साल पहले ही वनडे की शुरुआत हुई थी। पहले 3 वर्ल्ड कप का आयोजन इंग्लैंड में हुआ। 1987 के टूर्नामेंट से वर्ल्ड कप का आयोजन अनाधिकारिक रूप से एक रोटेशन सिस्टम से होता है।